बालों से संबंधित समस्याएं आजकल आम हो गई हैं। आपने लोगों को कहते हुए जरूर सुना होगा कि उनके बाल झड़ रहे हैं या टूट रहे हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं कि बालों का टूटना और बालों का झड़ना दोनों ही अलग समस्याएं हैं? क्या है दोनों में अंतर और कैसे करें इन समस्याओं को दूर, चलिए जानते हैं। आजकल की जिंदगी में गलत खान पान और प्रदूषण के कारण बालों की समस्याएं आम हो गई हैं, जिससे हर कोई परेशान है। बालों के झड़ने के अलावा बालों का टूटना भी उतनी ही बड़ी समस्या है और दोनों में काफी अंतर भी है। दरअसल बालों का झड़ना तब होता है जब हेयर फॉलिकल्स अपने विकास चक्र के अंत तक पहुंच जाते हैं और अपने आप प्राकृतिक रूप से गिरने लगते हैं। माना जाता है कि प्रतिदिन व्यक्ति के तकरीबन 50 से 100 बाल झड़ते हैं, जिसे सामान्य माना जाता है। हालांकि अत्यधिक बाल झड़ना किसी समस्याओं का संकेत भी हो सकता है, जैसे हार्मोनल बदलाव, तनाव, पोषण संबंधी कमियां या फिर जेनेटिक्स की वजह से। बालों का झड़ना आमतौर पर पूरे स्ट्रैंड का जड़ से बाहर आना होता है, जिसके अंत में एक छोटा सफेद बल्ब नजर आता है। वहीं बालों का टूटना तब होता है जब बाहरी तनाव जैसे कि अत्यधिक heat, styling, chemical products, tight hair style या फिर गीले बालों पर ब्रश या कंघी करने जैसी गतिविधि होती है। टूटने से बाल छोटे होते हैं, जिससे इसके एंड्स काफी खुरदरे और भुरभुरे दिखते हैं। बालों के टूटने के बाद आमतौर पर स्ट्रैंड के आखिर में एक सफेद बल्ब नहीं होता है, क्योंकि ये स्कैल्प से ना निकलकर बीच से टूटते हैं। तो ये थे दोनों समस्याओं के बीच के अंतर। अब बात कर लेते हैं इनके उपचार के बारे में। बालों को झड़ने से रोकने के लिए पहली टिप है कि स्कैल्प के स्वास्थ्य को बढ़ावा देने के लिए सप्ताह में कम से कम एक बार बालों में तेल जरूर लगाएं। इसके अलावा आप हाइड्रेटिंग कंडीशनर और एक जेंटल शैम्पू का इस्तेमाल करें जिसमें पैराबेंस और सल्फेट्स ना हो। इससे बालों को कम नुकसान पहुंचेगा। इसके साथ ही सिर की त्वचा को साफ रखने के लिए अपने बालों को सप्ताह में दो से तीन बार जरूर धोएं। डाइट में स्वस्थ आहार लेने से बालों को भी हेल्दी बनाए रखने में मदद मिलेगी। इसके लिए आयरन, ओमेगा थ्री और अन्य आवश्यक विटामिन से भरपूर चीजें का सेवन करें। अब बात करते हैं बालों को टूटने से रोकने के उपायों के बारे में। बालों का टूटना आमतौर पर तब होता है जब ये रूखे और फ्रिजी होते हैं। इसके इलाज का सबसे अच्छा तरीका होता है बालों में नमी वापस लेकर आना। इसके लिए आप बालों पर हाइड्रेटिंग शैम्पू और कंडीशनर का इस्तेमाल करना शुरू कर सकते हैं। इसके अलावा बालों में नमी बनाए रखने के लिए आप सप्ताह में दो बार रिपेयरिंग हेयर मास्क का उपयोग भी कर सकते हैं। हेयर स्टाइलिंग और हीटिंग टूल से जितना हो सके उतना दूर रहने की कोशिश करें।
अगर आपके पास हो रहा है कुछ भी गलत या आपके पास है जनहित से जुड़ी खबर, तो आवाज़ उठाएं, वीडियो बनाएं, हम पहुंचाएंगे जिम्मेदारों तक आपकी आवाज़। उठाएं अपना फ़ोन, वीडियो बनाएं और हमें भेजें। हमारा नंबर है eight four four seven eight one nine five seven one.
TV hundred Uttar Pradesh, Uttarakhand, Delhi, मंदिर दर्शन, बॉलीवुड, हिमाचल प्रदेश, हरियाणा। फैक्ट और मोटिवेशन के लिए चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।